अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिहान और आप देख रहे हैं स्वात एंड टेक्नोलॉजी चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट Word में प्ले ग्रुप, Class Nursery या KG के लिए Maths Paper बनाना हो तो कैसे बनाते हैं, इसका फॉर्मेट किस तरह बनता है और इसमें पिक्चर किस तरह ऐड करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले ऊपर हम स्कूल का नाम टाइप कर लेते हैं। मैं यहाँ पे Rehan public school and college type कर लेता हूँ। आप जो भी स्कूल का नाम देना चाहो तो दे सकते हैं। फिर नाम को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से इसका साइज़ बड़ा कर लेते हैं। साइज़ बड़ा करने के बाद इसको दोबारा सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर लेते हैं। अब इसको कंट्रोल बी से बोल्ड कर लेते हैं। अब इसके बीच में स्पेस थोड़ा ज़्यादा कर लेते हैं और इसके नीचे स्कूल लोकेशन या एड्रेस टाइप कर लेते हैं जहाँ पे स्कूल है। तो मैं यहाँ पे मंगलोर स्वात टाइप कर लेता हूँ और इसको थोड़ा राइट साइड पे ले आते हैं बीच में। तो अब ये ठीक दिखाई दे रहा है। तो अब इस दोनों को सिलेक्ट करके रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ पर क्लिक करेंगे तो इसके बीच से स्पेस ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और या पिक्चर पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने एक लोगो डिज़ाइन बनाया हुआ है इस स्कूल के नाम से, तो उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से ये आप देख सकते हैं कि ऊपर जो मैंने स्कूल का नाम दिया हुआ है तो इस लोगो डिज़ाइन में भी है। तो ये किस तरह बनता है तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ टेक्स्ट रैपिंग पर क्लिक कर लेते हैं और इसको in the front of text पर क्लिक कर लेते हैं। तो अब ये लोगो डिज़ाइन को आप जहाँ पे ले जाना चाहो तो ले जा सकते हैं। तो हम यहाँ इसको ऊपर लेफ्ट साइड पर फिट कर लेते हैं। अब इसके नीचे एग्जामिनेशन टाइप कर लेते हैं। फर्स्ट टर्म हो, फाइनल टर्म हो या मिड टर्म, तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो मैं मिड टर्म एग्जामिनेशन 2020 टाइप कर लेता हूँ और इसको सिलेक्ट करके इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर लेते हैं यहाँ से। अब इसके चारों तरफ लाइन ड्रा कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ से इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और शेप पर क्लिक करके एक रेक्टेंगल शेप उठाते हैं यहाँ से और यहाँ पे ड्रा कर लेते हैं। तो इसके चारों तरफ लाइन आ जाएगी। सबसे पहले हम ड्रा कर लेते हैं शेप को, फिर टेक्स्ट रैपिंग पर क्लिक करके बिहाइंड टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं कि इसके चारों तरफ लाइन आ गई, यानी शेप हमने ड्रा कर दिया तो लाइन आ गई। इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करके टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ से एक टेक्स्ट बॉक्स सिलेक्ट कर लेते हैं और इसके अंदर टाइप कर लेते हैं।
नाम, class, section, roll number, paper और डेट मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। अगर आप ये सब पेपर के हेड पे नहीं देना चाहते तो ना दें। अब ये सब टाइप करने के बाद इस टेक्स्ट बॉक्स को नीचे लाते हैं और इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इस टेक्स्ट बॉक्स को, और इसके टेक्स्ट को बड़ा कर लेते हैं और फिर इसके आउटलाइन को यहाँ से ख़त्म कर लेते हैं। और स्कूल नाम के नीचे जो एड्रेस है इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इसका साइज़ थोड़ा कम कर लेते हैं। अब बीच में वीडियो को थोड़ा स्किप इसलिए कर रहा हूँ कि फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। अब इसके बाद यहाँ इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ शेप पे क्लिक करके यहाँ से एक शेप उठा के यहाँ पे एक छोटा सा शेप ड्रा कर लेते हैं और इसके अंदर पेपर ड्यूरेशन, मार्क्स और पेपर नाम टाइप कर लेते हैं। अब इसके नीचे क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। Question number one, write the number from one to ten. और इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और या टेबल पर क्लिक करके यहाँ से टेबल ड्रा कर लेते हैं। या आपसे जितना आप ड्रा करना चाहो तो हम सिर्फ टेन नंबर्स के लिए ड्रा कर लेते हैं। तो यहाँ से हम टेन बॉक्सेस सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि इसमें वन टू टेन नंबर जो है आसानी से आ सकते हैं। अब यहाँ कहीं भी लाइन ड्रा करना चाहते हैं तो ऊपर इंसर्ट पर क्लिक करके शेप पर क्लिक करें और यहाँ से लाइन उठा के कहीं भी आप लाइन ड्रा करना चाहो तो ड्रा कर सकते हैं आसानी से। तो हम यहाँ पे ड्रा कर लेते हैं। अब नीचे क्वेश्चन नंबर टू टाइप कर लेते हैं, write the number from one to ten in words. अब इसके लिए हम टेन बॉक्सेस ड्रा करेंगे। यूँ तो हम ऊपर जो क्वेश्चन नंबर वन के लिए हमने टेबल ड्रा किया, टेबल से भी हम बॉक्सेस ड्रा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अलग अलग ड्रा करना चाहो तो भी कर सकते हैं। तो इसके लिए हम इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और यह शेप पर क्लिक करके यहाँ से एक रेक्टेंगल शेप सिलेक्ट कर रहे हैं तो इसको छोटा सा यहाँ पे ड्रा कर लेते हैं। अब यहाँ कंट्रोल सी पर क्लिक कर लेते हैं, इससे कॉपी लेते हैं और कंट्रोल we से यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे टेन बॉक्सेस पेस्ट करेंगे कंट्रोल we से। तो इस तरह हम पहले पाइप ऊपर जोड़ लेते हैं और इसकी नीचे पाइप जो है जोड़ लेते हैं। तो इस तरह इसके बीच में आप जितना स्पेस देना चाहो तो दे सकते हैं। तो अभी हमारे पास टेन बॉक्सेस जो है वो तैयार है। अब इसके बाद इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और शेप पर क्लिक करके यहाँ से ये वाला शेप उठा लेते हैं और यहाँ पे इसको ड्रा कर लेते हैं। और इसको ड्रा करने के बाद कंट्रोल सी से इससे कॉपी लेते हैं और कंट्रोल we पर थ्री मरतबा क्लिक कर लेते हैं और इससे थ्री कॉपी लेते हैं। तो अब इसको यहाँ पे सेट कर लेते हैं।
अब इस तरह हम इस चार बॉक्सेस को जोड़ लेते हैं। अगर आप इसके बीच में स्पेस देना चाहो तो भी दे सकते हैं। तो अब ये हमारे साथ चार बॉक्सेस जो है वो तैयार है। अब इसकी बीच में जो है हम क्वेश्चन टाइप करेंगे पिक्चर्स के साथ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और क्लिप आर्ट पे क्लिक कर लेते हैं। आप क्लिप आर्ट से भी कोई भी पिक्चर उठा सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिप आर्ट पे मैं सर्च कर लेता हूँ बॉल्स। तो यहाँ से हम बॉल पिक्चर सर्च कर लेते हैं। तो ये हमारे साथ बॉल की पिक्चर आ गई है। तो इस पर हम तीन मरतबा क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने तीन मरतबा पिक्चर को क्लिक कर दिया। अब इसके बाद ये यहाँ पे आ गई है लेकिन नीचे, तो इसको यहाँ पे फ्रंट पे कर लेते हैं। इस तरह दूसरे को भी यहाँ से फ्रंट पे कर लेते हैं और इस तरह तीसरे बॉल को भी हम यहाँ से फ्रंट पे कर लेते हैं। आप क्लिप आर्ट से भी तीन मरतबा सिलेक्ट कर सकते हैं और कंट्रोल सी सी भी कॉपी ले सकते हैं। तो अब हम इसको यहाँ नीचे ला के रख लेते हैं इन तीन बॉल्स को और फिर इसके राइट पर क्लिक करके ऐड टेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन टाइप कर लेते हैं। आप बॉक्सेस के अंदर भी टाइप कर सकते हैं क्वेश्चन और बॉक्सेस के बाहर भी टाइप कर सकते हैं। तो मैं सारे क्वेश्चन बॉक्सेस के अंदर ही टाइप कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ how many footballs are there in the box और इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल बी से इस क्वेश्चन को बोल्ड कर लेते हैं। अब इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और इंसर्ट में यह टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करके ड्रा the box पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ नीचे छोटा सा बॉक्स ड्रा कर लेते हैं। अब यहाँ ये थ्री पिक्चर जो है फुटबॉल की, तो ये मैंने क्लिप आर्ट से उठाई है। आप क्लिप आर्ट से भी पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर क्लिप आर्ट में आपको नहीं मिल रहा तो आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब ये मैंने बाकी पिक्चर जो है गूगल से डाउनलोड किए। तो अब यहाँ पे मैं फिर से पिक्चर पर क्लिक कर लेता हूँ और ये कुछ पिक्चर मैंने गूगल से उठाई है। तो यहाँ से मैं एप्पल पिक्चर को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से इसको फ्रंट पे लाता हूँ और इसको छोटा करके इस बॉक्स के अंदर रख लेते हैं और इसके राइट पर क्लिक करके ऐड टेक्स्ट पर क्लिक करके यहाँ पे क्वेश्चन टाइप कर लेते हैं कि how many apples are there in the box. और इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करके यहाँ टेक्स्ट बॉक्स से एक बॉक्स ड्रा कर लेते हैं इसके नीचे छोटा सा। इसके बाद फिर से इंसर्ट पर क्लिक करके पिक्चर पर क्लिक करके यहाँ से एक और पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं। या स्टार्स की पिक्चर मैंने डाउनलोड किया है तो इसको क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्टार्स आ गई है। अगर आप अपने पिक्चर्स को रोटेट करना चाहते हो तो यहाँ से आप रोटेट कर सकते हैं। तो हम इस स्टार को रोटेट कर लेते हैं और इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करके यहाँ से एक टेक्स्ट बॉक्स सिलेक्ट कर लेते हैं और इसके अंदर क्वेश्चन टाइप कर लेते हैं।
और इसके अंदर भी टाइप कर लेते हैं how many stars are there in the box. हम सिर्फ आपके साथ आइडिया शेयर करें, बाकी आप जिस चीज़ की भी पिक्चर लगाना चाहो, जो भी क्वेश्चन आप टाइप करना चाहो तो कर सकते हैं। अब इस टेक्स्ट बॉक्स से यहाँ से आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं और स्टार्स के नीचे भी एक छोटा सा टेक्स्ट बॉक्स ड्रा करके यहाँ पे रख लेते हैं बाकी पिक्चर्स की तरह। अब लास्ट में पिक्चर पर क्लिक करके एक और पिक्चर यहाँ से उठा लेते हैं और इसको भी यहाँ फ्रंट पे कर लेते हैं और इसको छोटा करके लास्ट बॉक्स में रख लेते हैं। पहले कंट्रोल सी पर क्लिक करके इससे कॉपी लेते हैं और कंट्रोल वी से पेस्ट कर लेते हैं। तो अभी हमारे साथ दो पिक्चर हो गई है। तो अब इस दोनों को हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं और अब इसके ऊपर एक टेक्स्ट बॉक्स ड्रा कर लेते हैं और इसके अंदर क्वेश्चन टाइप कर लेते हैं। क्वेश्चन है start from the given numbers. अब हमने नीचे लेफ्ट वाली सीढ़ियों के नीचे 33 टाइप कर लिया है, तो इस तरह राइट वाली सीढ़ियों के नीचे भी कुछ टाइप कर लेते हैं। तो पहले यहाँ टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करेंगे, टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे छोटा सा ड्रा करेंगे और इसके अंदर 52 टाइप कर लेते हैं और इसको यहाँ पे सीढ़ियों के नीचे रख लेते हैं। तो इस तरह स्टूडेंट 33 से स्टार्ट लेंगे और ऊपर तक जाएंगे और राइट वाली सीढ़ियों से 52 से स्टार्ट लेके ऊपर तक जाएंगे। और अब हमने यहाँ पे ये जो सब कुछ टाइप किया हुआ है तो हम इसको अब हटा देते हैं कि इस तरह फॉर्मेट किस तरह दिखाई देता है। तो सबसे पहले जो हमने टाइम अलाउड ये सब कुछ लिखा हुआ है तो इसको ऊपर कर लेते हैं, या से इससे आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं और ये जो बाकी सब कुछ हमने लिखा हुआ है तो इसको ख़त्म कर लेते हैं। तो दोस्तों ऊपर हेड पे आप नाम, सेक्शन वगैरह टाइप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर नहीं तो आपकी मर्ज़ी। तो अब आप देख सकते हैं कि ये पेपर जो है मैथ्स का किस तरह दिखाई दे रहा है। तो अब हमारा मैथ्स का जो पेपर है वो बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों हमने आपके साथ सिर्फ आइडिया शेयर किया कि प्ले ग्रुप और Nursery के लिए Maths Paper कैसे बनाते हैं, इसका फॉर्मेट किस तरह बनता है, इसमें पिक्चर किस तरह ऐड करते हैं और इसमें कौन कौन से ऑप्शन यूज़ होते हैं। बाकी आप खुद ट्राई करोगे तो सब समझ आ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो से आपको कुछ ना कुछ आइडिया हासिल हुआ होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।